राज के अंधेरे में चोड दुकान की शटर टोड पैसो से भरी गुल्लक ले उड़े मुखे हाईवे पर तहसिल के नजदी की घटना खबर करहल थाना अंतरगात छेतर से है जहां बुद्वार गुरुवार की दर्मियानी रात तकरीबर दो से तीन बचे के बीच कुछ अग्याद चोरू ने एक हैर कटिंग की दुकान की शटर तोड़ कर दुकान में पैसो से भरी चार गुल्लक चुरा कर भाग गए हैं दुकान के आसपास लगी सिसी टीवी केमरे में चार चोर गुल्लक ले जाते तो दिखाई दे रहे हैं दुकान संचालक नितन सेन ने बताया कि वे कल दुकान पर नहीं था उसकी मामा और दुकान पर कारेरत लड़की ही दुकान समाल रहे थे उसे तो आज सुआ घटना का पता लगा वही नेतन ने बताया कि गुल्लक में तकरीबन 45-50,000 रुपए रहे होंगे जिन्हें चोर ले गए दुकान बंद करते समय पैसे गुल्लक मी रख कर जाता था कभी कभी गरहा के सामने भी पैसे गुल्लक में रख देता था घटना देकर लग रहा है कि चोर के वर गुल्लक चोरी करने की नियस से ही आये होंगे क्योंकि चोर गुल्लक के अलावा किसी अन्य सामन को नहीं ले गए पलाल धाने में रिपोर्ट कर दी गई है पुलिस अभी भी चानबीन करने आई थी और आश्वासन देगर गई है कि जल्दी इस घटना में शामिल लोगों क की पैसक कहां रखे हैं जिस पर पुलिस अब पूस्ताज के सिलसला जारी कर जल्दी मामले के खुलासा करने की बात कह रही है देखे कराल से समवादात आमित कुमार्श श्रिवास्तर की रिपोर्ट मुझे तो कुछ मालूम नहीं मैं श्यूपरी गया था मेरे मामा और छोटू थे दुकान पर रात के समय दो बज़े के बीच में किसी ने सटर टोड़ी है और पचास अयार के संटिंग मेरे पैसे थे जो गुल्लकों में थे चार गुल्लक थी जो उनको ले गए मेरे पास कोई केमरा नहीं है अजू-बाजू में कैमरी है उन में देख रहा हूं तो उन में सही दिखनी रहे मैं कितने लोग है कुछ? चार लोग देख रहे है का आइडिया लग रहा है कि पूरम होसकती है? कुछ ऐसा कि किसी का नाम ने ले सकता है तो चारे वाी मह सरो भीख ऴसीा थे तो पूर मैं डालते थे थे पुरे पैसे दुकांबंद रहा है बेला दालते थे? किसका नाम लूँ किसको बताओं मेरे दुकान में तमाम गराक आते हैं अभी तो किसी का नाम ने ले सकता अभी आस्मान देखे गई हैं कह रहे हैं कि अभी देखते हैं पूटू बगरा कीच ले गए घाई सब्सक्राइब और कुछ भी नहीं ते गुल्लक कोई लेने आई थे ले जुलक कोई वाम भी शाताओं हैं अभी आईम झाहें।